बचपन से लेके आज तक आपने सिर्फ और सिर्फ जो गोलियां होती हैं आपने ओरली यानी कि मुंह से ही लेना आपने सीखा है, लेकिन अब जब इस तरह की चीज़ें जब आपके सामने एकदम sudden all of a sudden आ जाती है तो आपको बहुत घबराहट होती है कि ये कैसा हो गया, ये क्या चीज़ें हैं, मतलब इसको कैसे इस्तेमाल करें, कोई शर्म की बात तो नहीं है। तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि इनको इस्तेमाल करने का बिल्कुल सटीक सा साधारण सा तरीका होता है और इसको बिल्कुल भी शर्म ना माने, इसको दी जाती है जो कि डॉक्टर्स ही आपको प्रिस्क्राइब करती हैं। लोगों की ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है जो कि अक्सर दिखाई देती है उनकी बढ़ती उम्र में। जब उनके प्राइवेट पार्ट का एरिया है वो थोड़ा सा लूज़ पड़ने लगता है तो बहुत सारी लेडीज़ के मन में ये सवाल होता है कि हम ऐसी कौन से टैबलेट यूज़ करें, और बहुत सारे ऐसे फेक टैबलेट्स भी अवेलेबल हैं मार्केट में जो कि सिर्फ और सिर्फ आपसे पैसे ऐंठ रहे हैं, जिसका सही रिजल्ट आपको नहीं देखने के लिए मिलता है। और औरतों के साथ बहुत सारे चेंजेस आते हैं उनके शादी के बाद, शादी के बाद फिजिकल चेंजेस इतने ज़्यादा होते हैं और उसके बाद आपकी प्रेगनेंसी, इन सारे चीज़ों का जो एक बहुत बड़ा एक कारण मान सकते हैं, ये सारा कुछ भी कंट्रीब्यूट करती है। लेकिन जब भी अगर आपकी प्रेगनेंसी होती है, नॉर्मल डिलीवरी होती है, आपकी बॉडी फिर से रिगेन करती है, लेकिन उसको अच्छी तरह से रिगेन करने के लिए ज़रूरी है कि आप अपने नॉर्मल रूटीन में एक्सरसाइजेस को भी ज़रूर शामिल करें। लेकिन सिर्फ एक्सरसाइजेस से बात नहीं बनेगी, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि आप जब जैसे जैसे एज करते हैं वैसे वैसे आपकी बॉडी की इलास्टिसिटी कमज़ोर होती है और ये जब कमज़ोर होती है तो इन सारे पार्ट्स में ढीलापन नज़र आता है। और सिर्फ इन पार्ट्स में नहीं, आपके अदर बॉडी पार्ट्स में भी लूज़ आता है, जैसे कि आपकी स्किन हुई, स्किन सैग करती है, ब्रेस्ट सैग करते हैं, आपके हाथों में जितनी कसावट पहले हुआ करती थी उतना आप 40 साल के बाद आयु में नहीं कसावट महसूस कर सकते हैं। तो उसी तरह से आपके प्राइवेट पार्ट में भी ये ढीलापन उसी वजह से आता है। लेकिन कुछ ऐसे टैबलेट होते हैं जो कि वजाइनली इस्तेमाल किए जाते हैं और बहुत सारे लोगों का ये भी कहना होता है कि Vaginal tablets अगर हम इस्तेमाल कर भी रहे हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ ढीलेपन की वजह से नहीं, क्योंकि कई बार UTI भी होती है। बहुत सारी महिलाओं की अगर लाइफ स्टाइल सही नहीं है, उनकी पर्सनल हाइजीन सही नहीं है, तो उनको UTI होती है, यानी कि Urine tract infection भी होती है और इन्फेक्शन का लेवल अगर ज़्यादा होता है तो उस टाइम पे Vaginal tablets भी दी जाती हैं जिनको वहाँ पर वजाइनली यूज़ करना पड़ता है। कई बार उनकी प्रेगनेंसी जब होती है, प्रेगनेंसी बहुत हाई रिस्क है या फिर प्रेगनेंसी को सस्टेन करने के लिए आपको प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों में कुछ ऐसे टैबलेट्स दिए जाते हैं जो कि वजाइनली इस्तेमाल किए जाते हैं। तो उन सारे ही केसेस में जब अगर आपको Vaginal tablets दिए जाते हैं तो वो Vaginal tablets कैसे इस्तेमाल करें, क्योंकि बहुत सारे लेडीज़ के लिए ये सारी बातें बहुत ही न्यू होती हैं, उनको नहीं पता होता है, क्योंकि बचपन से लेके आज तक आपने सिर्फ और सिर्फ जो गोलियां होती हैं आपने ओरली यानी कि मुंह से ही लेना आपने सीखा है। लेकिन अब जब इस तरह की चीज़ें जब आपके सामने एकदम sudden all of a sudden आ जाती है तो आपको बहुत घबराहट होती है कि ये कैसा हो गया, ये क्या चीज़ें हैं, मतलब इसको कैसे इस्तेमाल करें, कोई शर्म की बात तो नहीं है। तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि इनको इस्तेमाल करने का बिल्कुल सटीक सा साधारण सा तरीका होता है और इसको बिल्कुल भी शर्म ना माने, इसको दी जाती है जो कि डॉक्टर्स ही आपको प्रिस्क्राइब करती हैं। और किन किन मामलों में प्रिस्क्राइब करती हैं, आपकी जब प्रेगनेंसी रुकती है, अर्ली प्रेगनेंसी है उस टाइम पे, या तो आपको कुछ Vaginal इन्फेक्शन है तब हो सकती है, या तो आपको कुछ ढीलेपन की समस्या है उस टाइम पे भी ये सारे टैबलेट्स इस्तेमाल किए जाते हैं। तो टैबलेट इस्तेमाल करने का बहुत ही सरल तरीका क्या होता है कि सबसे पहले आप अपने हाथों को क्लीन करें। हाथ चाहे आपके कितने भी क्लीन हो, आधे घंटे पहले आपने धोया हो, फिर भी आपको अच्छी तरह हाथ को साबुन से, हैंड वॉश से अच्छी तरह से आपको वॉश करना है। उसके बाद हो सके तो आप तब भी सैनिटाइज़र का भी इस्तेमाल कर लें और उसके बाद जो Vaginal Tablets डॉक्टर ने आपको प्रिस्क्राइब की है उसको आपको निकालना है। और कई बार जो टैबलेट्स होती हैं उसके साथ एक इंसर्ट करने के लिए एक स्टिक भी दी जाती है, तो उस स्टिक का अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन कई बार उससे इंसर्ट प्रॉपरली नहीं होता है। एक लंबी सी स्टिक होती है जो कि बिल्कुल मे बी शायद तीन से चार इंच चौड़ी लंबी होती है, तो वो जो लंबाई में दी होती है उसके टिप पर आपको वो टैबलेट रखने का एक स्पेस दिया होता है और उसको आपको धीरे-धीरे अपने प्राइवेट पार्ट के एरिया में आपको रखना होता है, वो भी तीन से चार इंच अंदर। वो नॉर्मल प्रोसेस होता है, लेकिन कई बार महिलाओं इस तरह की बातें सुन के बहुत ज़्यादा घबरा जाती है कि कैसे इंसर्ट करें, क्या पेन तो नहीं होगा। तो मैं आपको यही बताना चाहूँगी कि कुछ भी आपको पेन नहीं होगा, क्योंकि ये पेन करने वाली चीज़ नहीं है, बिल्कुल बहुत छोटी सी चीज़ होती है जिसको आप इजीली अपने प्राइवेट पार्ट के अंदर रख सकते हैं। हो सके तो आप बाथरूम में जाइए, कमोड पे एक अपना पैर, एक पैर को आप ऊपर कर लीजिए तो आपको ये स्पेस सही मिलेगा और आप अच्छी तरह से उसको इंसर्ट कर सकते हैं। अगर आप कमोड पे पैर नहीं रखना चाहते हैं, कोई किसी भी जो ऊंची वस्तु है उसके ऊपर आप पैर रख लीजिए, या तो फिर आप अपने बेडरूम में भी इसको ट्राई कर सकते हैं, बेड पे ट्राई कर सकते हैं। और अच्छी तरह से अपने हाथ को वॉश करने के बाद ही आपको टैबलेट को इंसर्ट करना है। और कोशिश करिए कि कोई भी टैबलेट अगर इस तरह की इस्तेमाल अगर आप कर रहे हैं तो दिन में या दोपहर में इसका इस्तेमाल ना करें, अनलेस एंड अनटिल अगर आपको डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब नहीं किया है। अगर डॉक्टर ने आपको प्रिस्क्राइब किया है कि दिन में आपको दो बार करना है तो एक आपको सुबह में या दोपहर में करना पड़ेगा। हालांकि बहुत सारे ऐसे टैबलेट्स हैं, अट्ठानवे परसेंट केसेज में वो रात ही रात आपको प्रिस्क्राइब करते हैं, यानी कि बेड टाइम पे ही आपको प्रिस्क्राइब करते हैं। तो इनका काम यही होता है कि रात में आपकी बॉडी थोड़ा स्टेबल होती है, इस टाइम पे आप सोते हैं तो वो जो टैबलेट्स है उसका असर होता है और ज़्यादा अच्छे तरह से असर होता है, तो उस टाइम पे आपको ये टैबलेट इंसर्ट करनी है। इंसर्ट करके उसको एज इट इज़ छोड़ दीजिए। और अगर मान लीजिए कि रात में आपको वॉशरूम फील होती है चार घंटे पाँच घंटे के बाद, तो वो आप आराम से वॉशरूम यूज़ कर सकते हैं। और अगर हल्की फुल्की रेसिडुअल जो आपको टैबलेट्स की निकल रही है तो उसे आपको घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है कि ये क्यों निकल रहा है, ऐसे क्यों हो गया। तो आपको इसलिए नहीं घबराना है क्योंकि उसका जितना भी असर था वो दो घंटे के अंदर उसका असर हो गया है।
उसके बाद जो रेसिडुअल पार्ट निकल रही है तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उतना वो अंदर ही अंदर उसका असर हो चुका है, वो डिजॉल्व होकर निकल रही है। बाकी और कोई आपको परेशानी नहीं है। अगर मान लीजिए कि आप हस्बैंड के साथ इंटीमेट भी हो रही हैं तो सबसे पहले आप इंटीमेसी आप परफॉर्म कर लीजिए। उसके बाद जब आप अगर फ्रेश होने जाते हैं, जब आपको लगता है कि it's a time to sleep, जब अगर आप सोने जाते हैं उस टाइम पे अपने प्राइवेट पार्ट के एरिया को अच्छी तरह से क्लीन करने के बाद ही उस Vaginal Tablets का इस्तेमाल करिए और उसको एज इट इज़ पूरी रात करने, पूरी रात उसका असर करने के लिए आप इसको छोड़ दीजिए। आप देखिएगा कि चाहे अगर आपका इन्फेक्शन का लेवल क्यों ना हो, चाहे आपको ढीलेपन की समस्या क्यों ना हो, या फिर अगर आपकी प्रेगनेंसी में आपकी प्रेगनेंसी को सस्टेन करने के लिए जो प्रोजेस्ट्रॉन के जो टैबलेट्स होते हैं जो कि वजाइनली इस्तेमाल किए जाते हैं, आपको एक अच्छा असर दिखाई देता है। अगर आप कंफर्टेबल नहीं हैं, अगर मान लीजिए कि किसी भी कारण से अगर आप प्रेग्नेंट हैं और आप कंफर्टेबल नहीं हैं, आपको ज़्यादा इन्फेक्शन लग रही है या ज़्यादा प्रॉब्लम लग रही है, तो आप डॉक्टर से और भी ऑल्टरनेट आप उनसे पूछ सकते हैं। हालांकि आपकी प्रेगनेंसी को सस्टेन करने के लिए ये बेहतर तरीका है, लेकिन प्रोजेस्ट्रॉन के कई बार इंजेक्शन्स भी लगते हैं, गोलियां भी होती हैं, तो एक बार आप डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर इन्फेक्शन है, आपको प्रॉपर इन्फेक्शन है, UTI है, तो उस टाइम पे सबसे अच्छा बेहतर विकल्प है कि उसी एरिया में जहां पर प्रॉब्लम है वहीं पर दवाइयों को जब इंसर्ट किया जाता है तो इसका अच्छा असर आपको देखने मिलता है। हालांकि मैंने एक वीडियो बनाया हुआ था जिसमें मैंने आपको बताया था कि आपको एक टब में गुनगुना पानी लेना है जितना कि आपकी बॉडी बर्दाश्त कर सके, और उस गुनगुने पानी में आपको एक से दो चम्मच फिटकिरी को घोल देना है। फिटकिरी को घोलने के बाद आप उसमें सिट्स बाथ ले सकते हैं और ये कई बार आप इसको दिन में नहाने के समय में अगर प्रयोग कर, करते हैं, प्रयोग में लाते हैं, तो उससे आपको सात से दस दिन के अंदर बहुत ही ज़्यादा फर्क महसूस होगा और आपकी इन्फेक्शन बहुत हद तक दूर हो जाएंगे। कुछ अगर स्मेल है, फाउल स्मेल है, गंदगी है, कहीं ना कहीं आपको ढीलेपन की समस्या है, सब कुछ क्योर होती है, तो आपको नेचुरली भी ट्राई करना चाहिए। और डॉक्टर ने अगर आपको प्रिस्क्राइब किया है, अगर आपके इन्फेक्शन का लेवल ज़्यादा है, तो उस टैबलेट का भी इस्तेमाल आपको रात के रात करना है। कैसे करना है मैंने डिटेल में जानकारी आपको दे दी। अगर मेरे वीडियो बनाने का मकसद अच्छा लगा, अच्छा लगा, समझाने का तरीका अच्छा लगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके एक बार बेल आइकन को ज़रूर हिट कर दीजिएगा, ताकि मैं जब भी वीडियोस डालूंगी आपके पसंद की तो आप उस वीडियो को क्लिक करके ज़रूर देख लें। Thank you so much for watching Twins My World Care.